नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Magnet Brains. मैं हूं आपका maths mentor Rahul. Good morning, good afternoon, good evening, whenever you are enjoying this session. Students, आपको पता है कि ntse का एग्जाम अब आपके काफी नजदीक आ गया, मतलब ज्यादा दिन नहीं बचे हैं आपके पास। जितना भी टाइम है वो हमेशा कम ही लगता है वैसे मेरे हिसाब से, तो काफी ज्यादा दिन नहीं है। और हमारे सारे टीचर्स, हमारी पूरी टीम आपके साथ हमेशा तैयार है आपकी हेल्प करने के लिए, ताकि आप अपने एग्जाम में कामयाब जरूर हो। और ये हमारा विश्वास है कि हम साथ में मिलके, मतलब आप और हम, हम और आप जब साथ में मेहनत करेंगे तो पक्का हम होंगे कामयाब एक दिन, ऑब्वियसली। और वो दिन कौन सा होगा? जिस दिन हमारा एग्जाम होगा। बाकी दिन तो हम ऐसी पढ़ाई करते रहते हैं। चलिए, आज का जो हमारा सेशन है वो है dpq sheet 2 पे फोकस करता हुआ, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे algebra की हमारी जो दूसरी dpq शीट थी उसका सम-, समाधान देखने का प्रयास करेंगे। यदि आपने dpq शीट सॉल्व नहीं की है और आप सोच रहे हैं कि अब dpq कहां से मिलेगी, तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है। इसी सेशन के नीचे डिस्क्रिप्शन जो यहाँ पे है वहां पे आपको dpq शीट का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उसको डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कोई समस्या नहीं आएगी। फिर उसके बाद यहाँ पे मेरे सेशन को इस तरीके से पॉज कीजिए और अपने प्रश्नों का खुद सवाल का हल ढूंढने का प्रयास कीजिए। यदि आपको हल नहीं मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं, हम यहाँ पे वैसे भी इसको सॉल्व करने वाले हैं, कंटिन्यू करने वाले हैं। तो यदि आपने मुझे पॉज किया था तो अब आप मुझे वापस प्ले के मोड पे डाल दीजिए और मैं शुरू करता हूं यहाँ पे हमारे साथ पूरा सिलसिला जो है हमारा आज का। सवाल नंबर एक है हमारा, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन कि x square minus x minus forty two जो है यह है एक्स प्लस के और एक्स प्लस सिक्स के बराबर। देन आपको के की वैल्यू बतानी है। आसान, सरल, सिंपल, स्वच्छ, सुंदर क्वेश्चन है ये। पहले हम बात करते हैं एलएचएस की। तो भाई एक्स स्क्वायर क्या है हमारा LHS? Sir x square है हमारा एलएचएस और आरएचएस को भी हम बाद में चर्चा में लाएंगे। तो x square minus x minus forty two, पहले इसको हम कर देते हैं फैक्टराइज, क्योंकि देखो जो आपका आरएचएस है वो फैक्टराइज्ड फॉर्म में है, दो अलग अलग फैक्टर्स दिए हैं। 42 को फैक्टराइज करना है तो भाई जोड़ घटाने पे आना चाहिए, एक मल्टीप्लाई करने पे आना चाहिए। 42, 42 के फैक्टर्स सेवन इंटू सिक्स, सबसे पहला आपके मन में यही आता है सेवन इंटू सिक्स करने पे आएगा 42, तो उसी का इस्तेमाल करें। X square plus seven x minus six x जब आप करेंगे यदि तो प्लस माइनस हो जाएगा माइनस, तो ये माइनस एक्स होना चाहिए, लेकिन आपके पास प्लस आएगा क्योंकि सेवन एक्स बड़ी वैल्यू है, तो ये आपका सॉल्यूशन गलत हो जाएगा। इसीलिए माइनस सेवन एक्स और प्लस सिक्स एक्स लिखना ज्यादा सुटेबल होगा। ये आपकी सारी कंडीशंस मल्टीप्लीकेशन वाली भी और एडिशन सब्ट्रैक्शन वाली दोनों को सही तरीके से विथ साइन फॉलो कर रहा है। यदि आप x को रखते पॉजिटिव, सेवन एक्स को रख के पॉजिटिव, सिक्स एक्स को नेगेटिव रखते तो आपका जवाब गलत हो जाता। अब पहले दोनों में आपने लिया x कॉमन, आपको मिलेगा x माइनस सेवन दूसरे दोनों में आपने लिया सिक्स कॉमन, आपको मिलेगा x माइनस सेवन। तो x माइनस सेवन और x प्लस सिक्स हो गए आपके दो फैक्टर्स। ये तो हो गया R H L H S, ये है किसके बराबर, ये है x प्लस के और x प्लस सिक्स के बराबर, ठीक है, जो कि है आपका R H S. X plus six, x plus six cancel, x minus seven equal to x plus k हो गया, x और x कैंसल, माइनस सेवन हो गई आपके k की value, the value of k is minus seven. तो ये हो गया आपका ऑप्शन डी मार्क। यहाँ पे इसको आप मार्क करके अपने एक बार कंप्यूटर जैसे वेरीफाई कर लीजिए आप और हम, ताकि हम श्योर हो जाएं। उनका जवाब भी आ रहा है ऑप्शन डी, तो मतलब हमने और उन्होंने इस सवाल को सही सॉल्व किया है। तो हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल नंबर दो, if one factor of 5 plus 8x minus 4x square is 2x plus 1, the second factor is, आपको दूसरा फैक्टर बताना है। तो आपका p of x क्या है, आपका p of x, क्योंकि मुझे हमेशा हाईएस्ट से लोएस्ट पावर जाने की आदत है तो मैं रीअरेंज करके लिख रहा हूं minus four x square plus eight x plus five. अगर कोई ऐसे उल्टा लिखता है तो मुझे बहुत अजीब सा लगता है, ठीक है। चलिए, तो आपका p of x हो गया minus four x square plus eight x plus five, इसको आपने करना है फैक्टराइज। तो मल्टीप्लाई करने पे कितना, माइनस फोर और फाइव मतलब हो जाएगा माइनस ट्वेंटी। केवल ये नहीं देखते हैं, ए की वैल्यू भी देखते हैं। अक्सर केसेस में ए की वैल्यू वन होती है, इसलिए हम केवल सी पे ध्यान देते हैं, पर एक्चुअली नियम कहता है कि ए और सी दोनों का मल्टीप्लीकेशन होना चाहिए। तो मल्टीप्लाई करने पे आना चाहिए ट्वेंटी और ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए एट। ऐसे फैक्टर ढूंढने आपको, मल्टीप्लाई करने पे ट्वेंटी, ऐड करने पे एट, बहुत आसान। सर कैसे, देखो बेटा ऐसे दस एक्स और दो एक्स कितना हो जाएगा सर, दस एक्स और दो एक्स को जब हम ध्यान से देखेंगे तो यहां पे होगा भाई दस में से दो गया तो आठ और मल्टीप्लाई करने पे माइनस ट्वेंटी। यहां पे आपने लिया कितना सर, यहां पे हमने लिया माइनस टू एक्स कॉमन, या फिर केवल टू एक्स अगर हम कॉमन लेंगे तो, केवल अगर आप टू एक्स कॉमन लेंगे तो यहां पे आपको मिलेगा minus two x plus five, है ना। कैसे सर, आपने चार में से दो कॉमन लिया दो बचेगा, एक्स में से एक कॉमन लिया एक बचेगा, दस एक्स था आपने केवल दो लिया, यहां पे कुछ भी कॉमन लेने की जरूरत नहीं है, केवल प्लस वन ले सकते हैं आप कॉमन, तो आपको मिलेगा two x plus five is equal to zero. अब आपके समाधान एक हो जाएगा टू एक्स प्लस फाइव, दूसरा हो जाएगा टू एक्स प्लस वन और इसका जवाब आएगा शून्य, sorry minus two x plus five, minus two x plus five, जिसको कुछ लोग फाइव माइनस टू एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि भाई फाइव पॉजिटिव है, टू एक्स नेगेटिव है, तो पहले पांच को लिख दिया जाएगा, कोई समस्या नहीं है।
एक फैक्टर तो उन्होंने भी बताया टू एक्स प्लस वन और वो हमारा भी आया है। तो हमारा जवाब क्या होगा? केवल दूसरा factor which is minus two x plus five. तो five positive two x negative. यहाँ पे देखो दोनों पॉजिटिव नहीं, यहाँ पे टू एक्स पॉजिटिव है जबकि टू एक्स नेगेटिव होगा नहीं। तीसरे वाले में फाइव पॉजिटिव है, टू एक्स नेगेटिव है, वही हमारा जवाब था। और चौथे वाले में देखो माइनस साइन बाहर है, तो कई बार इंसान यहाँ पे भयभीत हो जाता है कि ये माइनस साइन बाहर आ गया मतलब यही सही जवाब है। आहा, जो सही दिखता है वो सही हो ऐसा हर बार नहीं होगा, क्योंकि ये माइनस साइन का मतलब है पूरा नेगेटिव और ये माइनस साइन का मतलब है केवल टू एक्स नेगेटिव। तो ब्रैकेट के अंदर और बाहर होने में बहुत फर्क होता है आपके सवाल के जवाब में। तो आप ब्रैकेट के अंदर हैं तो आपकी वैल्यू अलग, ब्रैकेट के बाहर है माइनस साइन तो वैल्यू अलग। तो यहाँ पे हम दबाएँगे एक बटन, हमारा स्क्रीन हो जाएगा क्लियर और आंसर भी हमें मिल जाएगा। तो answer option C five minus two x होगा इसका जवाब। इसी के साथ हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री जो कह रहा है कि भाई three x minus four y is equal to nine, ये जो इक्वेशन है इसकी जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को मीट कर रहा है, लेकिन कहां मीट कर रहा है वो आपको बताना है। चलिए एक्स एक्सिस को मीट कर रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है हमारे लिए। क्यों? क्योंकि हमें ये पता है कि एक्स एक्सिस पे क्या होता है। आपको अगर मैं थोड़ा सा रिवाइज कराऊं तो भाई एक्स एक्सिस पे आपकी y की वैल्यू कितनी हो जाती है? शून्य। एक्स एक्सिस पे कोई भी पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे sir? X comma zero, a comma zero, b comma zero, c comma zero, कुछ भी होगा, लेकिन ये पक्का है कि y की वैल्यू जीरो होगी। मतलब यहां पे भी y की वैल्यू कितनी हो जाएगी? शून्य हो जाएगी। और ये जानकारी हमारे लिए इनफ है कि हम इस समस्या का समाधान बता पाए। चलिए तो 3x हो जाएगा 9 के बराबर, ना x हो जाएगा नाइन बाय थ्री मतलब 3 के बराबर। तो मतलब जब x इक्वल टू थ्री होगा उस जगह पे ये ग्राफ या इस पर्टिकुलर इक्वेशन का जो ग्राफ होगा वो x axis को कट करेगा। कैसे पता चला आपको? भाई x axis पे कट कर रहा है, जिसका एक मतलब ये है कि y की वैल्यू होगी शून्य। आपने y की वैल्यू शून्य रखी, अपना आंसर निकाला और समस्या का समाधान बता दिया। एक बार कंप्यूटर जी से वेरीफाई करवा लेते हैं, उनका जवाब भी आ रहा है ऑप्शन बी। तो मतलब उन्होंने और हमने सही सॉल्व किया है। इसी के साथ हम मूव करेंगे सवाल क्रमांक चार की ओर, जो आपसे बोल रहा है कि x power four plus x square plus one के फैक्टर्स बताइए। चलिए अब यहां पे ध्यान देना, x पावर फोर है प्लस एक्स स्क्वायर है प्लस वन है, ठीक है। अगर आप इसको एक नजर में देखें तो इसको आप ऐसे भी कह सकते हैं कि यह है भाई एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है। एक्स पावर फोर को आप कैसे लिख सकते हैं? एक्स स्क्वायर का स्क्वायर। और मैं क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि आप ऑप्शंस देखिए, सब जगह पे क्या है, एक्स स्क्वायर है और एक फिर उसके बाद एक्स आ रहा है, तो मतलब हमें एक्स स्क्वायर की जरूरत पड़ेगी पहले टर्म के रूप में। तो हमने पहले टर्म को एक्स स्क्वायर का स्क्वायर लिख दिया, प्लस यहां पे लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस वन को लिख रहा हूं मैं वन स्क्वायर। और यदि आप इसको थोड़ा सा कंपेयर करें एक पर्टिकुलर फॉर्मूले से तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस यहां पे something in the middle and then B square, जो कि हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर। लेकिन जो बीच में होना चाहिए वो होना चाहिए टू ए बी। क्या यहां पे टू ए बी हमें मिल रहा है? यदि नहीं मिल रहा है तो हम क्या टू ए बी को यहां पे इंट्रोड्यूस कर सकते हैं? सर वो कैसे करेंगे, जरा ध्यान दो वो कैसे करेंगे हम। तो देखो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर तो होगा, प्लस यहां भी एक्स स्क्वायर है, इनटू में वन भी लिख दे रहा हूं, ठीक है। तो आपको ए स्क्वायर मिल गया, ए बी मिल गया, अब बचा कितना सर? बचा एक केवल हमारे पास बी स्क्वायर भी मिल गया, लेकिन टू नहीं है, ठीक है। अब इसको टू बनाने के लिए जो ये एक्स स्क्वायर है उसको टू बनाने के लिए आपको एक एक्स स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा और दूसरा सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। क्यों भैया? सर ऐड किया क्योंकि हमें जरूरत थी, सब्ट्रैक्ट किया क्योंकि हमने कुछ एक्स्ट्रा लाया है तो उसे बैलेंस करने के लिए कुछ माइनस भी करना पड़ेगा। तो वो जो माइनस किया है वो बेसिकली जो एक्स्ट्रा लाए हैं उसे बैलेंस करने के लिए किया है। अब यहां पे आप देखें आपका सवाल कैसे चेंज हो गया कि भाई एक्स स्क्वायर का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर के साथ ये वाला एक्स स्क्वायर हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस वन स्क्वायर, और ये जो माइनस एक्स स्क्वायर है उसको हमने अलग से लिख दिया है। तो फैक्टराइज करने का एक तरीका हमने यहां पे इजाद किया जहां पे हम इसको a plus B whole square के रूप में लाने का प्रयास कर रहे हैं। अब जब यहां पे ध्यान से देखिएगा तो ये है एक्स स्क्वायर का square plus two A B plus B square और ये साथ में माइनस एक्स स्क्वायर जो कि एक्स्ट्रा है जिसको हम बाद में डील करेंगे। अब क्या हो गया sir, A square plus two A B plus B square होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो भाई ए स्वयं की वैल्यू एक्स स्क्वायर है तो हम उसको वही रख देंगे, प्लस वन हो गया और यहां हो गया माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया A square minus B square के फॉर्म में कन्वर्ट। और आपको पता है A square minus B square क्या होता है? हाँ जी sir, A square minus B square होता है ए ये पूरा प्लस बी और ए मतलब पूरा ये और माइनस बी। इसको अगर आप रीअरेंज करेंगे तो आपको जवाब मिलेगा X square plus X plus one और X square minus X plus one, जो कि होना चाहिए आपका ऑप्शन बी। यहां पे हालांकि दूसरा वाला फैक्टर पहले लिखा है, पहला वाला बाद में लिखा है, पर मल्टीप्लिकेशन में सीक्वेंस मैटर नहीं करता है। क्या मैटर करता है कि आपका सवाल का जवाब सही होना चाहिए। तो यहां पे कहां से आपने शुरू किया, हिंट कहां से लिया, आपने चार ऑप्शन देखे, चारों ऑप्शन में एक्स स्क्वायर रहता ही है, चारों ऑप्शन में एक्स स्क्वायर है ही।
इसलिए हमने x power four को x square के रूप में ब्रेक किया, क्योंकि देखो भाई पावर फोर है तभी वो आधा हो पाएगा कहीं पे अगर स्क्वायर हुआ है तो, वरना तो एक्स स्क्वायर केवल पूरा का पूरा रह जाए ऐसा मुश्किल है, क्योंकि फैक्टर्स में आप अक्सर देखेंगे कि पावर आधी हो जाती है। जैसे अगर आपकी पावर टू है तो फैक्टर्स में वो वन हो जाती है, ठीक है। तो वैसे यहाँ पे पावर फोर है तो फैक्टर्स में वो टू हो जा रही है, देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है। ऑप्शन बी हमारे हिसाब से आया, एक बार कंप्यूटर जी से और वेरीफाई कर लेते हैं, उनका जवाब भी आ रहा है ऑप्शन बी, तो मतलब हमने और कंप्यूटर जी ने इसको सही तरीके से सॉल्व किया है। तो यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर, आंसर वेरीफाइड। प्रश्न क्रमांक पांच, यदि x square minus five x minus one is equal to zero है, यदि x square minus five x minus one है शून्य के बराबर, आपको बताना है x square plus one upon x square की वैल्यू कितनी होगी। उसके लिए या तो आपको x की वैल्यू पता हो तो आसान है, या फिर आपको इससे कनेक्टेड किसी को एक वैल्यू पता हो तो भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहां पे प्रयास करूंगा कि किसी तरीके से मुझे x plus one by x मिल जाए, यदि वो मिल जाएगा तो मेरा काम आसान हो जाएगा, ठीक है। वो कैसे लाएंगे अब हम, सर इस पूरे को यदि हम x से डिवाइड कर दें तो क्या होता है देखते हैं, तो शायद हमारे पास यहां पे x और वन बाय एक्स आ जाए। जब आप इस पूरे को x से डिवाइड करेंगे आपको मिलेगा x square upon x minus five x upon x minus one upon x. ये क्या हुआ सर, ये सारी वैल्यूज जो थी हमारी वो x से अलग अलग डिवाइड हो गई। एक्स स्क्वायर में से जब आप x divide करेंगे आपका जवाब आएगा x। यहां पे minus five as it is because x x हो गए cancel, minus one upon x आपको मिलेगा शून्य के बराबर। चलिए प्लस नहीं तो माइनस मिल जाएगा तो भी हमारा काम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे माइनस साइन आ रहा है। माइनस फाइव को आप साइड चेंज करके उस तरफ भेजेंगे तो वो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब x minus one by x आपके पास आ गया, आपको चाहिए x square plus one upon x square, तो क्या करोगे इसको सर, इसका स्क्वायर कर देते हैं, बिल्कुल ठीक। तो जब आप दोनों साइड्स का स्क्वायर करेंगे तो x minus one by x का स्क्वायर यहां हो रहा है और यहां हो जाएगा फाइव का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा x square plus one upon x square a square plus b square minus two a b minus two a b और यहां पे फाइव का square twenty five, x x cancel, तो x square plus one upon x square is equal to कितना, five plus two that is twenty seven. कितना हो जाएगा, five plus two that is twenty seven. एक बार दोबारा समझना, आपको पहुंचना कहां था, आपको पहुंचता x square upon one upon x square पे था, और इस तक पहुंचने का सबसे आसान सरल सिंपल सुंदर रास्ता है, या तो आपको x plus one by x पता हो या फिर आपको x minus one by x पता हो।
इन दोनों में से कोई एक भी चीज आपको पता होगी तो आप आसानी से इस गंतव्य स्थान तक पहुंच जाएंगे हमेशा। ये आपके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि आप बहुत बार देखेंगे, खासकर ओलंपियाड और NTSE में। अब यहाँ पे इस गंतव्य स्थान तक पहुंचने के लिए जो हमारा बीच में जो ब्रिज है, इस ब्रिज तक पहुंचने के लिए आपने क्या मेहनत की, आपने क्या दिमाग लगाया कि भाई देखो एक्स स्क्वायर है, इसको मैं एक्स से डिवाइड करूंगा तो एक्स मिल जाएगा, वन को मैं एक्स से डिवाइड करूंगा तो वन बाय एक्स मिल जाएगा। तो अब जब दोनों को डिवाइड करना ही है तो पूरे को डिवाइड कर दीजिए भाई, गणित के हिसाब से आप ठीक भी करेंगे। जब आप पूरे को डिवाइड करेंगे तो आप सॉल्व करके x minus one by x की वैल्यू प्राप्त करेंगे पांच। अगर कभी मान लो यहाँ पे पांच की जगह आठ होता तो आप वहां पे आता आठ, कुछ इस प्रकार। फिर स्क्वायरिंग करके सॉल्व करना था और आपका जवाब आएगा ट्वेंटी सेवन। एक बार कंप्यूटर जी से रजामंदी ले लेंगे, क्या उनका जवाब भी सही आ रहा है? जी हाँ बिल्कुल, उनका जवाब भी आ रहा है सवाल number option number B that is twenty seven. तो हमने और उन्होंने इस सवाल को सही सॉल्व किया है। हम करेंगे यहां पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे सवाल क्रमांक छह की ओर। X square plus y square plus ten is equals to two root two x plus four root two y, then value of x plus y is. आपको इनकी वैल्यू बतानी है। तो देखो एक्स वाई दोनों साइड हैं तो थोड़ा कंफ्यूजन होगा, इसलिए हम क्या कर सकते हैं सर, उन सबको एक ही तरफ ले आते हैं, ठीक है, ऐसा कर लेंगे सर। लेकिन रूट है तो क्या हम होल स्क्वायर नहीं कर सकते? यदि आप होल स्क्वायर करेंगे तो देखो यहां तो रूट और होल स्क्वायर मैनेज हो जाएंगे, पर यहां पे x की पावर भी फोर हो जाएगी, तो वो दिक्कत हो जाएगी, थोड़ा टफ हो जाएगा हमारे लिए। तो बेहतर है कि हम इसको इसी वे में सॉल्व करें कि इन दोनों को भी यहां ले आते हैं। तो two root two x minus four root two y, ठीक है, और साथ में आपको मिलेगा plus ten is equal to शून्य। अब एक काम करते हैं, एक्स वालों को एक साथ कर लेते हैं, वाई वालों को एक साथ, तो आपको मिलेगा x square minus two root two x, जो कि रूट के अंदर है, ठीक है, और मतलब बेसिकली केवल टू रूट टू है, एक्स रूट के अंदर नहीं है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है, वो केवल टू रूट टू है। चलिए, और साथ में आपके पास है यहां पे plus y square minus four root two y, ठीक है, plus ten is equal to zero. चलिए, तो यहां पे आपके पास हो जाएगा एक्स स्क्वायर, इसको मैं लिख रहा हूं minus two into x into root two, क्या इसमें कोई समस्या नहीं सर। और इधर मैं लिख रहा हूं plus y square plus y square minus two into y into two root two, ठीक है, क्या लिखा मैंने, y into two root two plus ten. अब जरा यहां ध्यान देना, आपके पास ए स्क्वायर है, आपके पास माइनस टू ए बी है, अब क्या चाहिए आपको, बी स्क्वायर चाहिए, मतलब रूट टू का स्क्वायर चाहिए, और वो आपको कौन लाके देगा, ये टेन, क्योंकि एक्स्ट्रा है आपके पास, और बचा कुचा हम ये वाई स्क्वायर के साथ एडजस्ट करने का प्रयास करते हैं, देखते हैं हम सही रास्ते पे हैं कि नहीं है। तो भाई x square minus two into x into root two है, प्लस आपने किया यहां पे रूट टू का स्क्वायर जो कि बेसिकली होता है टू, तो रूट टू का स्क्वायर आप यहाँ ले आए, कहाँ से? टेन से। वहाँ कितना बचेगा? सर वहाँ बचेगा आठ, तो y square minus two into y into two root two, ठीक है, प्लस अब देखो यहाँ पे सेट हो रहा है कि नहीं। सर टू रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो वो हो जाएगा एट, और आठ में से देखो दो यहाँ चला गया, आठ वहाँ रह गया, मतलब सब कुछ परफेक्टली सेट हो रहा है, ठीक है। तो ये हो गया टू रूट टू का स्क्वायर। अब देखो आप अपने सवाल में सही मार्ग पे हैं या नहीं, आपको पूरा अगर सिंक में बैठा है तो समझ में आ जाता है। दस को आपने ब्रेक किया, दो उधर आठ उधर, दोनों का आपने स्क्वायर करके देखा तो वो परफेक्टली पूरे सिंक में आपके सारी चीजों के साथ बैठ रहा है। तो ये हो गया a square minus two a b plus b square, मतलब ये हो गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा plus y minus two root two का होल स्क्वायर और इज इक्वल टू जीरो। अब ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जंक्शन है इस पूरे सवाल का, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। किसी का स्क्वायर हमेशा क्या होता है सर? पॉजिटिव। यहाँ पे भी y minus two root two का स्क्वायर क्या है? पॉजिटिव। दो पॉजिटिव वैल्यूज को जोड़ने पे आपका जवाब कभी जीरो आ सकता है क्या सर? अगर कुछ नहीं तो अगर ये zero point zero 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 one भी होगा ना, पॉजिटिव होगा तो भी जोड़ने पे जीरो नहीं आएगा। तो इसका मतलब साफ है ये तभी हो सकता है जब ये वैल्यू स्वयं जीरो हो और ये वैल्यू भी स्वयं जीरो हो, तब जाके जीरो प्लस जीरो करने पे जीरो आएगा। तो मतलब यहाँ से निष्कर्ष ये निकलता है कि भाई x माइनस रूट टू जो है वो स्वयं जीरो है, जिसकी वजह से आपको x मिलेगा रूट टू, और y minus two root two भी जीरो के बराबर है, जो कि आपको मिलेगा y की वैल्यू टू रूट टू। तो भाई टू रूट टू ये और रूट टू एक्स का, इन दोनों को जब आप ऐड करेंगे तो root two plus two root two जोड़ने पे आपका जवाब कितना हो जाएगा, दो और एक तीन, मतलब थ्री रूट टू आपका आंसर होना चाहिए। क्या आपको ये समझ में आया? कहाँ पे आप फंस सकते हैं? देखो पहली बात तो अगर जब आप इसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, यदि आप दोनों साइड का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ तो मैनेजेबल है, पर यहाँ पे पावर फोर हो जाएगी, उससे डील करना अलग मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए हमने क्या किया, हमने एक्स और वाई की सारी वैल्यूज को एक तरफ लेके आ गए। कोइंसिडेंटली हमें कुछ कुछ यहाँ पे सिंक मिल गए, जैसे यहाँ पे टू ए बी मिल गया, ठीक है। उसके बाद फिर आपने आगे सॉल्व किया तो ये टेन भी दोनों को आपने जब दोनों के लिए ब्रेक किया तो वो बराबर हिस्सों में ब्रेक हो गया। भाई इसको भी इसके हिस्से का पार्ट मिल गया, इसको भी मिल गया, और आप पूरी तरीके से सॉल्व कर पाए। इंपॉर्टेंट चीज, दो पॉजिटिव चीजों को ऐड करने पे जीरो आ रहा है, वो तभी हो सकता है जब दोनों स्वयं जीरो होंगे, वरना पॉसिबल नहीं है। दोनों को आपने जीरो के बराबर रखा, सॉल्व किया, आपको एक्स और वाई की वैल्यू मिली, उन्हें आपने ऐड किया, आपका जवाब आया थ्री रूट टू। अब इतनी मेहनत को कौन सफल करेगा भाई? कंप्यूटर जी अगर एक ब्लू ग्रीन टिक लगा दे तो मतलब दिल में खुशी की लहर बिल्कुल आ गई है यहाँ पे ग्रीन टिक। इसका मतलब हम कर सकते हैं स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब प्रश्न क्रमांक सात है यहाँ पे हमारे पास कि if the sum of the roots of equation, एक इक्वेशन है हमारे पास जिसके आपको सम ऑफ द रूट्स दिए गए हैं के बारे में बताया गया है कि इज इक्वल टू, तो sum of the roots is equal to the product of their reciprocal.
Product of their reciprocal. इसका क्या अर्थ है sir? Sum of the roots का मतलब है अल्फा प्लस बीटा, ठीक है, is equal to product of their reciprocal. अब इनका रेसिप्रोकल क्या होगा सर? अल्फा का रेसिप्रोकल होगा वन अपॉन अल्फा, बिल्कुल ठीक। बीटा का रेसिप्रोकल होगा वन अपॉन बीटा। अच्छा, ये अल्फा बीटा क्या है सर? हमारे ये जो दो रूट्स हैं उनके नाम दिए हैं क्योंकि हमें पता नहीं है एक्चुअल वैल्यूज क्या है, इसलिए। तो अल्फा हो गया पहला रूट, बीटा हो गया दूसरा रूट, इन दोनों का सम, इन दोनों का सम दिया है किसके बराबर, is equal to product of their reciprocal. तो भाई अल्फा का reciprocal one upon alpha, beta का रेसिप्रोकल वन अपॉन बीटा और उसका प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लिकेशन। तो यहां से आपको मिलेगा alpha plus beta is equal to one upon alpha beta, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं इसको कि भाई alpha plus beta is equal to alpha plus beta के बारे में एक और चीज क्या पता होती है हमें, वो किसके बराबर होता है सर? वो होता है माइनस बी अपॉन ए के बराबर। किसके बराबर? माइनस बी अपॉन ए के बराबर। और वहीं जो अल्फा इंटू बीटा है, जो रूट है, उनका मल्टीप्लीकेशन भी किसी चीज के बराबर होता है। किसके बराबर होता है सर? वो होता है सी अपॉन ए के बराबर। अब देखो अल्फा प्लस बीटा यहां तो पूरा का पूरा रिप्लेस हो जाएगा, लेकिन अल्फा बीटा जो है वो यहाँ पे रेसिप्रोकल फॉर्म में है। तो जब आप इसका भी रेसिप्रोकल करेंगे, तो जब आप इस तरफ रेसिप्रोकल करने का प्रयास करेंगे तो उस तरफ भी हो जाएगा, तो वो हो जाएगा ए अपॉन सी। तो हमारा एल एच एस हो गया minus B upon A, R H S हो गया ए अपॉन सी। इनकी वैल्यूज हम रखेंगे यहाँ पे और आगे सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो माइनस बी अपॉन ए, जैसे अगर हम इसको सॉल्यूशन के फॉर्म में लिखें तो यहाँ लिख दो नाउ करके, तो minus B upon A equals to A upon C. अब ये तो बहुत सिंपल गणित है जो हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ए इंटू ए करने पे कितना हो जाएगा सर? ए स्क्वायर, और यहां हो जाएगा इस तरफ माइनस बी इंटू सी, कुछ इस प्रकार, ठीक है नहीं? अब माइनस बी इंटू सी हो जाएगा माइनस बी सी, यहां पे हो जाएगा A square, minus B C को आप इस तरफ लेके आएंगे तो यहां आ जाएगा शून्य, यहां मिलेगा आपको A square plus B C, क्योंकि आपने माइनस बी सी का साइड चेंज किया तो उसका साइन भी चेंज हो जाएगा, और A square plus B C equal to शून्य हमारे ऑप्शंस में है। ऑप्शन ए की ओर हम इशारा कर रहे हैं वो और हमारा ऑप्शन सेम आया है, तो इसको मार्क करते हुए हम आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। कंप्यूटर जी का जवाब आ रहा है ऑप्शन ए, तो मतलब हमने और कंप्यूटर जी ने सही सॉल्व किया। देखो यहाँ पे देखा जाए तो सवाल बहुत आसान था, लेकिन इंसान घूम कहां सकता है? सवाल को पढ़ते समय जो स्टेटमेंट लिखे हैं, जो शब्द का प्रयोग किया गया है उसको कन्वर्ट करने में गणित की भाषा में आपको शायद कठिनाई हो सकती है। जैसे कुछ लोग लिख सकते हैं कि भाई अल्फा बीटा का रेसिप्रोकल सर क्या होगा, तो पहले अल्फा बीटा करना है तो पहले मल्टीप्लिकेशन करना है कि पहले रेसिप्रोकल करना है कि पहले कुछ और करना है। तो सिंपल वर्ड्स में आप सवाल को समझें, छोटे छोटे हिस्सों में ब्रेक करें, उसके बाद आगे सॉल्व करें, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे हमारे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक आठ है हमारा यहाँ पे, which of the following factor of the expression. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा वाला जो चार ऑप्शन दिए हैं इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन का क्या है, सो एक वन ऑफ द फैक्टर्स है। चलिए दो तरीके यहाँ, तो एक तो आपको ये मिलता है कि भाई यहाँ पे a cube minus b cube नामक आइडेंटिटी जो आपने पढ़ी है आप उसका यूज कर सकते हैं, जो क्या कहती है कि sir a cube minus b cube होता है a minus b a square plus a b plus b square वाली, ठीक है। अगर आप उसको यूज कर रहे हैं तो उसकी मदद से सॉल्व कीजिए, अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं कि भाई इसको a प्लस बी का होल क्यूब और इसको a माइनस बी का होल क्यूब यूज करके भी सॉल्व किया जा सकता है। चलिए तो अगर हम यूज करेंगे a cube minus b cube की आइडेंटिटी, जो कि क्या कहती है कि भाई a cube minus b cube is a minus b into a square plus a b plus b square, यदि मैं गलत नहीं हूं तो यही होता है ना। Yes sir, a square plus a b plus b square. Minus वाले और प्लस वाले में क्या हो जाता है सर, वहां पे आ जाता है आपके पास माइनस साइन बीच में, तो इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अब यहां पे जब आप इसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे तो आपको मिलेगा कि भाई a cube minus b cube हो जाता है ए प्लस बी, तो वो हो जाएगा a plus b minus a, क्योंकि माइनस साइन लगा बीच में, तो ए हो जाएगा नेगेटिव और बी हो जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। आगे का पार्ट फिलहाल के लिए तो छोड़ ही दो, क्योंकि हम पहले इन दोनों पे ही फोकस करते हैं। अब जैसे यहां पे आप देखेंगे ए से ए कैंसिल, आपको मिलेगा यहां पे टू बी, तो a cube minus b cube जो कि हमारा पूरा एक्सप्रेशन है वो हो जाएगा टू बी इंटू समथिंग। और मैंने इतना ही सॉल्व किया क्योंकि मुझे पता है कि टू बी इंटू समथिंग का मतलब है कि ये क्या है सर, ये मतलब है फैक्टर्स का मल्टीप्लिकेशन है, तो मतलब ये टू बी एक फैक्टर होगा जो कि हमारा ऑप्शन सी है। ये एक तरीका। दूसरा तरीका जो यहां पे आप इख्तियार कर सकते हैं जिसकी मैं चर्चा कर रहा था वो था a प्लस बी का होल क्यूब और a माइनस बी का होल क्यूब, जो कि होता है कि सर a प्लस बी का होल क्यूब मतलब a cube plus b cube minus three a square b, sorry plus three a square b plus three a b square.
और इसके अलावा a माइनस बी का होल क्यूब हो जाएगा a cube plus b cube, a cube minus b cube, और फिर सर यहाँ पे होगा minus three A square B plus three A B square, कुछ इस प्रकार, ठीक है। अब यहाँ पे जब आप इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे, इनको माइनस करेंगे आप, तो आपको क्या मिलेगा, क्योंकि हमें वहाँ पे माइनस करना है सर, अगर हम इनको माइनस करेंगे ए क्यूब से ए क्यूब कैंसिल तो शून्य, यहाँ पे बी क्यूब और बी क्यूब आ जाएगा तो आप लिखेंगे यहाँ पे टू बी क्यूब, ठीक है। यहाँ पे आप कैंसिल करेंगे इसको तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पे sir three A square B minus three A square B है तो प्लस माइनस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस करें तो हो जाएगा plus six A square B, ठीक है, और साथ में यहाँ मिलेगा क्योंकि ये प्लस है और ये हो जाएगा माइनस, तो शायद कैंसिल हो जाएँगे ये, जी सर, तो यहाँ पे थ्री माइनस थ्री पूरा पूरा कैंसिल तो शून्य बचेगा। इन दोनों में आप देखेंगे तो आपको टू बी मिलेगा कॉमन और अंदर आप लिख सकते हैं बी स्क्वायर प्लस कितना, बी स्क्वायर कितना हो जाएगा यहाँ पे आपने थ्री ए स्क्वायर ऐसा कुछ मिलेगा आपको। तो यहाँ पे भी टू बी है आपके पास एक कॉमन फैक्टर जो कि हम चर्चा कर रहे थे, तो ऑप्शन सी हमारा सही जवाब होगा कि भैया टू बी है वो तो एक कांस्टेंट फैक्टर है दोनों ही तरीकों से, चाहे पहला तरीका इख्तियार करें चाहे दूसरा तरीका इख्तियार करें, और आपको एक्चुअली पूरा सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। आप अगर टू बी वाला फैक्टर जैसे ही आपको मिलता है आप अपना आंसर मार्क करके आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ पे हमने किया है स्क्रीन को क्लियर, एक बार जवाब को कर लेंगे वेरीफाई। कंप्यूटर जी का भी जवाब आ रहा है ऑप्शन सी मतलब टू बी। हमने कर दिया है स्क्रीन को क्लियर और हम मूव कर रहे हैं अगले पार्ट की तरफ जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमारी वेबसाइट के बारे में। तो भाई Magnet Brains की वेबसाइट अब पूरी तरीके से फंक्शनल है, आप इसको बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं, इस प्लेटफॉर्म का बेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। पर हमने ये प्लेटफॉर्म बनाया क्यों है? देखो हमारे यूट्यूब चैनल तो है, उस पर करीबन 25 से तीस हजार वीडियोस भी हैं और हर दिन नए वीडियोस आते रहते हैं, नए सेशंस बनते रहते हैं, आपके लिए अपलोड होते रहते हैं। परंतु हमने अक्सर देखा है कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो प्लेलिस्ट नहीं ढूंढ पाते हैं, सेशंस नहीं ढूंढ पाते हैं या फिर लेक्चर्स उनसे मिस हो जाते हैं। तो उस समस्या का हल निकालने के लिए हमने यहाँ पे आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जहाँ पे आपके काम की चीजें आपको एक ही छत के अंदर मिल जाएँगी। उदाहरण के तौर पे आप ntse पढ़ना चाहते हैं तो ntse नामक टैब पे क्लिक कीजिए। ntse से संबंधित जो भी सेशंस हमने बनाए हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स के, maths, physics, chemistry, social science, stat और हमारा मैथ, सब आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा। यहां पहुंच के आप जो भी चीज पढ़ना चाहते हैं उसके वॉच now के टैब पे क्लिक कीजिए। कुछ इस तरीके से आपको चैप्टर वाइज लिस्ट मिल जाती है, हर एक चैप्टर में कितने लेक्चर्स हैं आपको वो मालूम चल जाता है, लेक्चर्स का ड्यूरेशन कितना है, किस तरीके से उसको आप पढ़ सकते हैं, क्या पढ़ाया गया है उस लेक्चर में, आपको सब एक ही जगह पे मिल जाता है। बस यहाँ पहुँच के वॉच now के टैब पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप वॉच now के टैब पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से आपको हमारे सेशंस मिल जाएँगे, हूबहू वही टीचर्स, वही सब्जेक्ट्स, वही टॉपिक, वही लेक्चर्स, वही क्वालिटी। सिर्फ एक डिफरेंस है यहाँ पे कि यहाँ ना तो एडवर्टाइजमेंट है, ना कोई सजेशन है, ना कोई डिस्ट्रैक्शन है, ना कोई What do you call it, कोई नोटिफिकेशन आ रहा है यूट्यूब का, तो आपको पूरा फोकस कहाँ रहेगा, केवल आपकी पढ़ाई पे रहेगा और आप आसानी से सारे कॉन्सेप्ट्स को लर्न कर पाएंगे बिना डिस्ट्रैक्ट हुए। And with this we come to this end of the session. इस सेशन में हमने क्या किया, तो बेसिकली हमने हमारे dpq sheet 2 को यहाँ पे सॉल्व करने का पूरा प्रयत्न किया। 8 सवाल थे, हमने बड़ी आसानी से सॉल्व कर लिए। अब हम अगले टॉपिक में और बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। आपके लिए छोटा सा होमवर्क है, सारे क्वेश्चंस को एक बार दोबारा सॉल्व कर लें ताकि आपके कोई भी डाउट्स ना बचे। एंड यस, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड इस वीडियो को शेयर जरूर करें, बिकॉज ज्ञान जितना आप बांटेंगे उतना ज्यादा आपका भी बढ़ेगा। अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon.